Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग। सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है I too had a love story, जो कि लिखी है Ravinder Singh ने। तो जिस वीडियो की हम बात कर रहे हैं ये वीडियो नंबर है 17 और ये चैप्टर है बुक में 8 और इस चैप्टर का नाम है विदाउट हर। अब होता क्या है ना, जो डॉक्टर्स होते हैं वो बताते हैं कि भाई पहले कुछ घंटों में ना जो इम्प्रूवमेंट था वो सही हो रहा था और हल्के हल्के ना Khushi की जो बॉडी थी वो इम्प्रूव कर रही थी, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन क्या हुआ, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा कम हो गया, जिसकी वजह से ना उसका heart collapse हो गया और वो मर गई। अब जो फैमिली है ना वो चाहती थी, Khushi का परिवार चाहता था कि वो Khushi को देखे, लेकिन जो डॉक्टर्स होते हैं ना वो क्या करते हैं, वो फैमिली को बॉडी हैंड ओवर नहीं करते। हाँ, आपने सही सुना, बॉडी। अब वो लोग उसके उसके नाम से भी नहीं बुला रहे थे Khushi, अब वो सिर्फ एक डेड बॉडी रह गई थी, क्योंकि ये एक्सीडेंट का केस था तो भाई पुलिस इन्वॉल्व होनी थी और उन्हें लीगल फॉर्मेलिटीज़ करने थे, क्योंकि उनको ले जाना था बॉडी को postmortem के लिए। अब जो Khushi का परिवार होता है ना वो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ अटॉप्सी मत करिए, लेकिन वो नहीं मानते और वो अटॉप्सी के लिए लेके जाते हैं, postmortem के लिए लेके जाते हैं। और तो और जो Ravin होता है ना वो इमेजिन कर रहा होता है कि भाई Khushi का बेचारा शरीर वैसे ही ऐसा था और उसके फिर चिथड़े उड़ा दिए होंगे उन लोगों ने postmortem करके। और वो ना Ravin अपने घर पे होता है और उस बिल्कुल शौक में होता है। ये जो सच था ना ये बहुत ज़्यादा मुश्किल था सबके लिए डाइजेस्ट करना और इनको समझ ही नहीं आ रहा था कि हुआ क्या, ठीक है। और तो और Ravin इमेजिन कर पा रहा होता है कि Khushi के घर का माहौल कैसा होगा, सब लोग रो रहे होंगे। और ना वो फिंगर्स को देखता है कि भाई कैसी बेचारी की Khushi की उंगलियाँ थी, वो आखिरी बार छू भी नहीं पाया। और उसकी जेब में जो रिंग होती है ना वो उसको टच करता है और कैसे बेचारी Khushi को ना सफ़ेद चादर में लपेट रखा होगा, ठीक है। और अगर वो वहाँ होता ना तो उसकी जो कलरफुल साड़ी थी वो अपने दिल के पास लगा के रखता। और कहीं ना कहीं ना वो अंदर से बिल्कुल टूट चुका था, बहुत ही ज़्यादा टूट चुका था। और उसको ये बात का दुख था कि लास्ट मोमेंट पे वो Khushi के साथ ही नहीं था। अब कुछ देर बाद ना क्या होता है, ठीक है, उसको पता होता है कि भाई Khushi की डेड बॉडी को जला दिया गया होगा। और तो और उसके पास चांस भी नहीं था आखिरी बार उसको देख के उसके ना माथे पे किस कर सके वो। और एकदम सन्नाटा सा पसरा हुआ था Ravin के घर में, क्योंकि जो पेरेंट्स थे ना वो भी कहीं ना कहीं अकेले में बैठ के रो रहे थे। और सब उसके Ravin के सामने आते हैं तो उसको थोड़ा दिलासा दिया करते थे कि बेटा सही हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ना Ravin के माता पिता भी बहुत ज़्यादा दुखी थे इस बात से, क्योंकि भाई जिस लड़के से, जिस लड़की की शादी होने वाली थी उनके लड़के से, वो उनको देख भी नहीं पाए। अब शाम को ना जो डैड होते हैं Ravin के, वो अगली सुबह का टिकट करते हैं फरीदाबाद का, दोनों का, Ravin और अपना, क्योंकि उसकी मम्मी नहीं जा रही होती। अब वो लोग ना एक दिन बाद फाइनली वो लोग वहाँ पे फरीदाबाद पहुँच जाते हैं, Ravin और Ravin के पापा। और जैसे ही Ravin दरवाज़ा खोलता है ना, वो देखता है कि सब लोग बैठे हुए होते हैं। वो किसी को कुछ नहीं बोलता क्योंकि किसी को पहचानता ही नहीं था वो। और वो फटाफट ना सीधे Khushi की मम्मी के पास जाता है, उनको हक कर लेता है और दोनों ना बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं। और तो और इस घर की ना जो सबसे बड़ी बदकिस्मती ये थी कि भाई कहाँ तो इस घर में सेलिब्रेशन होने वाला था उनकी बेटी की शादी का, इंगेजमेंट का, और अब तो बिल्कुल ही एटमॉस्फेयर ही बदल गया, मातम सा छा गया। सब लोग ना ऐसी डल से कपड़े पहन रखे थे और तो और जो उनके घर में बड़ा सा सोफ़ा था ना, वो हटा दिया गया था ड्राइंग रूम से, और सब लोग ज़मीन में बैठे हुए थे। कुछ लोग बातें कर रहे थे एक दूसरे से, कुछ लोग रो रहे थे, ठीक है। और तो और कुछ लोगों की आंखों में से ना आंसू सूख चुके थे बिल्कुल, और एक तरीके से ना श्राप सा इनके घर को हो गया था। क्योंकि भाई जहाँ खुशी बचपन से बड़ी हुई थी, पैदा हुई थी, इतने साल उस उस घर में बिताए, अब वो घर उसके बिना सूना सा हो गया था, ठीक है। और तो और जैसे तैसे Ravin का दिन कटता है, शाम आती है, और जितने भी डिस्टेंस रिलेटिव्स होते हैं ना, सब लोग आते हैं घर में, बहुत लोग रोते हैं, सबके आंसू निकल रहे होते हैं, क्योंकि भाई जवान लड़की की मौत होना बहुत ज़्यादा बुरी बात होती है। और तो और वो ना यहाँ इन सब चीज़ों से भागना चाहता है, एक ऐसी जगह जाना चाहता है जहाँ वो अकेला हो बिल्कुल ही। और तो और खुशी की ना जो भी मेमोरीज़ है उन सबको कलेक्ट करना चाहता है। वो सोचता है ना शायद मैं उस कमरे में चला जाऊँ जो कि रूम नंबर 301 था, जहाँ पे इन लोगों ने बहुत अच्छा टाइम बिताया था। और ये सब कुछ ना विश्वास ही नहीं कर सकता था वो हो रहा है, लेकिन ये सच्चाई थी जो उसको फेस करनी थी। अब लगभग 8 बजे ना शाम हो जाती है और ये लोग ना पास में एक फ़ोटो स्टूडियो होता है वहाँ जाते हैं, क्योंकि भाई जो इसकी डेड गर्लफ्रेंड थी ना उसका एक फ़ोटो फ्रेम करवाना था, ताकि अगले दिन जो Gurudwara में है लास्ट प्रेयर्स हैं वो पढ़ी जाएंगी, तो उसके लिए फ़ोटो चाहिए थी। और वो कहता है ना गैस करो वो फ़ोटो कौन सी होगी, वो वही फ़ोटो थी जब Ravin यूएस में था उसने भेजी थी। आप कभी सपने में भी नहीं सोच सकते बुरे से बुरे ख्याल में कि भाई जो फ़ोटो आपको भेजी गई है, ठीक है, जिसमें वो बहुत अच्छी लग रही थी, वो फ़ोटो उसकी लास्ट पिक्चर्स के तौर पे यूज़ होंगी। जो शॉपकीपर होता है ना वो जब फ्रेम देता है Ravin को, Ravin ना उसकी आंखों में देखता है, ठीक है, खुशी की फ़ोटो की आंखों में, और वो ना बहुत सुंदर लग रही होती है। जो अमीदी होती है ना वो उसको ना उसकी जो आंखों में ना आंसू निकल रहे होते हैं Ravin के, वो उनको पोंछती है। वो लोग पैसे देते हैं और घर के लिए निकल जाते हैं। अगले दिन वो सब लोग Gurudwara में जाते हैं क्योंकि वहाँ पे आखिरी प्रेयर पढ़नी थी खुशी के लिए। अब वो लोग वहाँ बैठे होते हैं, जो खुशी होती है उसकी तस्वीर लगी हुई होती है और तो उस पर हार चढ़ा हुआ होता है फूलों का। और ना ये देख के ना Ravin को बहुत ज़्यादा दुख रहा होता है, क्योंकि वो सोचता है कि भाई आप कैसे ये कर सकते, उम्मीद कर सकते हो कि जो आपकी गर्लफ्रेंड थी अभी कुछ टाइम तक आपके साथ थी, अब वो मर चुकी है, ठीक है, और आप ये देख के ना हर दिन मरोगे और आपको उसके बिना ज़िंदगी बितानी है, ठीक है। और तो और वो अभी भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी उस फोटो में। अब सब लोग ना आसपास सफ़ेद कपड़ों में आते हैं, सब लोग प्रार्थना पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। अब जब वो वहाँ से जाता है ना तो कुछ औरतें होती हैं वो फुसफुसा रही होती हैं कि यही लड़का है जिससे शादी होने वाली थी। वो उनको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता, वो बिल्कुल ना एक कोने में जाके बैठ जाता है जहाँ ना मम्मी होते हैं खुशी के, ना पापा होते हैं, कोई नहीं होता, बस वो अकेला बैठा होता है। उसको बस यही पता चल रहा होता है ना खुशी के अच्छी अच्छी जो मेमोरीज होती है ना वही याद कर रहा होता है, और जो बाकी लोग कर रहे होते हैं ना वही कर रहा होता है। जैसे उठते हैं सब लोग उठ जाते हैं, सब लोग हाथ जोड़ते हैं वही करता है, सब लोग झुकते हैं, वही वो सब फॉलो कर रहा होता है, लेकिन उसके दिमाग में बस खुशी की ही बातें चल रही होती हैं। और तो और ना जो एक ना अलग ही दर्द होता है Ravin के दिल में। अब दोपहर में ना क्या होता है भाई, जहाँ सेलिब्रेशन होने वाला था, जहाँ डिनर होता बहुत बड़ा इंगेजमेंट का, अब वहाँ पे ना फ्यूनरल का लंच चल रहा होता है, ठीक है, मौत का खाना चल रहा होता है। जो कुक होते हैं कहाँ उनको कहा जाता है कि भाई बढ़िया बढ़िया खाने बनाओ लाजवाब, अब वो कुछ और ही बना रहे होते हैं। जो पीपल थे ना जिनको इन्विटेशन दिया था कुछ टाइम पहले कि भाई शादी के लिए आना है, ठीक है, एंगेजमेंट के लिए आना है, अब वो किसी और ही मकसद से आए थे। अब जो Ravin होता है ना वो सबको लंच सर्व करता है।
और ना एक कमरे में बैठ के ना जब वो अपने आप को देखता है तो ऐसा देखता है कि उसकी किस्मत ना उस पर हंस रही है। ऐसे ही दिन ख़त्म होता है, रात आती है, ठीक है। और तो और वो बस उम्मीद ये करता है जो खुशी की आत्मा है वो अच्छे से बस ओम शांति मिल जाए उस बेचारी की आत्मा को, शांत हो जाए उसकी आत्मा, ठीक है। और तो और वो जब सोने की कोशिश करता है तो वो सो भी नहीं पाता, क्योंकि हर बार जब भी वो सोना चाहता है ना तो खुशी का ख्याल उसके दिमाग में आ रहा होता है। और बस उसको लास्ट चीज़ यही याद होती है कि कैसे बेचारी उसकी खुशी उसके साथ हुआ करती थी, और उसको कुछ भी याद नहीं होता, वो ऐसे ही सो जाया करता था। अब होता क्या है ना, दो तीन दिन बाद Ravin जाता है अपने ऑफिस में, और जैसे ही वो अपने ऑफिस में जाता है ना, सब लोग कहते हैं हे, हे देखो वो आ गया आ गया, जल्दी आओ जल्दी आओ, Ravin आ गया, ठीक है, इंगेजमेंट के बाद आ गया। अब सब लोग ना उसको घेर लेते हैं, क्योंकि भाई किसी को भी ये नहीं पता था कि ऐसा एक्सीडेंट हो गया है खुशी के साथ। सबको यही पता था कि भाई इसने छुट्टी ली है अपनी इंगेजमेंट के लिए, और उन्हें ना ऑफिस में किसी को बताया भी नहीं होता। अब सब लोग ना उसको घेर लेते हैं, उसको कहते हैं कि भाई गाना गाओ गाना गाओ, पार्टी दो, मिठाई दो, ठीक है। तभी क्या होता है, एक कहता है कि भाई तेरी रिंग कहाँ गई भाई, ठीक है, राइट हैंड में देखता है उसने पहनी नहीं होती। अब वो ना बिल्कुल साइलेंट होता है Ravin, कुछ नहीं बोल रहा होता। अब इससे पहले ना कोई वो कुछ कह पाता, सारे लोग आसपास के आते चिल्लाने लगते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन बड़ी कॉन्ग्रेचुलेशन, रिंग कहाँ है भाई, कहाँ कहीं भूल तो नहीं गया शावर में, ठीक है, देख, या फिर तूने कहीं लॉकर में छुपा के रख दी हो। सब लोग हंसते हैं ऐसी बातों पे ना। अब जो एक, एक होता है ना, वो कहता है अरे बोल भी ले यार। सब लोग उसको देख रहे होते हैं, उसके अंदर हिम्मत ही नहीं होती कि वो बता पाए। तभी क्या होता है, कुछ लोग और मजाक करते हुए कहते हैं भाई अगर उससे पता चला ना तूने शादी की रिंग नहीं, ये इंगेजमेंट की रिंग नहीं पहनी है, तो तेरे को ना बहुत चिल्लाएगी वो। कुछ लोग हंसते भी हैं, ठीक है। अब वो ना सब चेहरा उठा के सबको देखता है, सब लोग खुश होते हैं। जो Ravin होता है ना, वो कहता है वो मुझ पर कभी नहीं चिल्लाएगी। अब उसकी ना आंखें नम होती हैं हल्की हल्की। जो दूसरे लोग होते हैं ना, वो कहता है कि भाई क्यों नहीं चिल्लाएगी, ठीक है, क्या हुआ, क्यों नहीं चिल्लाएगी वो, ऐसा तो नहीं तूने अब इसको डराना स्टार्ट कर दिया। सब लोग हंसते भी हैं, ठीक है। अब जो Ravin होता है ना, वो कहता है क्योंकि अब वो मर चुकी है। अब ये कह के तो ना बिल्कुल सन्नाटा सा पसर जाता है वहाँ पे सब जगह, और सब लोग अपने अपने काम में लग जाते हैं। अब वो होता है ना, कहते हैं कि भाई वो तो मर गई, लेकिन Ravin जिंदा था, और वो जिंदा रह के ना हर दिन मर रहा था। और तो और भाई जो स्टार्स थे ना, वो बता रहे थे कि उसकी ज़िंदगी कैसी खाली सी हो चुकी है उसके बिना। और Ravin को ना बहुत ज़्यादा अकेला अकेला सा लग रहा था, क्योंकि बार बार उसके वही ख्याल दिमाग में आ रहे थे। खुशी थी, खुशी चली गई थी, लेकिन बाकी सब कुछ था, लेकिन बाकी सब कुछ तो उसके लिए बिल्कुल ही मायने ही नहीं रख रहा था। और वो ना उसको बहुत ज़्यादा मिस करता है, दिन हो रात हो, उसकी ज़िंदगी बस उसी पे टिकी थी, और उसको बहुत ज़्यादा मिस कर रहा था वो। और उसको ना ज़िंदगी में बहुत खालीपन सा लग रहा था, और उसको पता था कि भाई वो तो चली गई, अब उसको ऐसे ही इस दुनिया में जीना पड़ेगा। और जब जब वो उसे याद करता था ना, तो वो हैप्पी मोमेंट्स को याद करता था, और स्माइल करते करते ना उसकी आंखों में से इतने आंसू आते थे कि उसका जो टेस्ट था ना टीयर्स का, वो उसके मुंह में पता चलता था, इतना रोता था वो। और जितना ज़्यादा वो ना रोमांस को अवॉइड करने की कोशिश करता था, उतनी ज़्यादा चीज़ें उसके सामने वो आती थी। वो कभी जाता था तो देखता था कि भी कपल्स किस कर रहे हैं, हक कर रहे हैं, एक दूसरे के ना शोल्डर्स रख के एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। पिक्चर हॉल जाता था तो उसको वही सब कुछ याद आता था जो उसने टाइम खुशी के साथ बिताया था।
और तो और एक दूसरे का हाथ पकड़ के घूम रहे थे वो लोग, ठीक है। उसको वही सब चीज़ याद आती थी कि वो कैसे खुशी के साथ था, ठीक। और तो और वो प्रिटेंड करता था ऐसे उसने कुछ देखा ही नहीं। और जब भी ना जो Ravin था उसके दोस्त बातें किया करते थे कि भाई वो लड़की देखी कितनी माल थी, ठीक है, कितनी बढ़िया थी, लेकिन Ravin के दिमाग में ना ये सब कुछ चलता ही नहीं था, क्योंकि जो सबसे अच्छी लड़की होगी ना वो भी अब Ravin को अट्रैक्ट नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि जिससे वो प्यार करता था वो चली गई थी। और तो जो सेक्सुअल डिज़ायर थे ना वो तो कहीं सो ही गए थे हमेशा के लिए। अब वो जब जिम में भी काम किया करता था तो सोचता था कितना मैं वज़न उठा लूँ, और शावर में खड़े होकर जब नहाता था तो वो रोता रहता था ताकि कोई उसकी आवाज़ ना सुने, थोड़ा बिलक बिलक के रोता था। और ऐसी बस चल रहा था। उसकी जितनी भी एनर्जी थी ना वो बस खुशी की यादों में थी और कुछ भी नहीं। और वो चाहता ही नहीं था कि वो उन मेमोरीज़ को मिटाए कभी भी। और तो और वो कहता है ना, विश्वास रखो मेरा, जो आप आपकी कोई मरता है ना आपका, जिससे आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, तो आपकी लाइफ बिल्कुल हेल हो जाती है, क्योंकि भाई आपको वो चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं। और ऐसा ही हुआ करता था जब वो ना, जब भी अपना इंटरनेट चलाता था तो शादी डॉट कॉम की ऐड देखता था ना इंटरनेट पे, तो उसको बड़ा दुख होता था, क्योंकि जो खुशी उससे कहा करती थी ना कि जब भी हमारी शादी हो जाएगी ना, हम लोग ना अपनी जो लव स्टोरी है ना ये हम इन शादी डॉट कॉम वालों को भेजेंगे, कैसे इस वेबसाइट ने हम दोनों को मिलाया। लेकिन अब कैसी ट्रेजेडी हो गई उनकी लाइफ में, अब वो क्या लिखेगा, ठीक है। और उसको ना ऐसा लगता था ऐसे वो एक ड्रग एडिक्ट हो गया हो, ठीक है। और तो उसके दिमाग में बस वही चलता था, सफोकेटेड सा फील होता था उसको बहुत ज़्यादा। उसको ऐसा लगता था उसको सांस ही नहीं आ रही, बिल्कुल चोक्ड हो गई है उसकी लाइफ। और तो उसको बहुत ज़्यादा डर भी लगता था। और कभी कभी वो क्या करता था ना, जब उसको बहुत ज़्यादा डर लगता था वो उठता था, ठीक है, अपनी मम्मी के पास जाके ना सो जाता था उनके बगल में। और उसकी मम्मी ना उसके सर पे हाथ फिराती रहती थी घंटों तक, और वो ना बस ऊपर जो पंखा लगा था उसको देखता रहता था। और कब उसको नींद आती थी कुछ पता नहीं, और सोते सोते भी ना उसको बड़े गंदे से ख्याल आ जाते थे। वो उठ जाता था तुरंत से, और जब भी वो टाइम देखता था तो लगभग चार बज रहे होते थे। तो ये था इस चैप्टर में, एंड I hope so आपको अच्छा लगा हो। So thank you and stay connected.